चलो निकलते हैं, मेरा काम तो खत्म हो गया, तू नहीं आ रही है?
नहीं यार, ये देखना, सर ने मुझे सभी फाइल्स का नाम चेंज करने के लिए बोला है। मुझे एक घंटा और लगेगा।
अरे तो तू power automate यूज़ करना, दो मिनट में हो जाएगा।
सही में?
जी हाँ दोस्तों, एक घंटे का काम दो मिनट में, यकीन नहीं हो रहा है तो यकीन दिलाने के लिए मैं हूं ना। आइए मैं कंप्यूटर स्क्रीन पे दिखाता हूं आपको कि किस तरह से एक घंटे का काम दो मिनट में यहाँ पे होने वाला है। यहाँ पे देखिए मेरे कंप्यूटर में पीडीएफ फाइल्स नाम का एक फोल्डर है और जिसमें ढेर सारी पीडीएफ फाइल्स मैंने यहाँ पे रखी है। यहाँ पे 100, 200, 1000, 2000 बहुत सारी फाइल हो सकती है, लेकिन इन सभी का नाम मुझे बदलने के लिए कहा गया है। तो अगर आपको नाम बदलने के लिए कहा है तो आप कैसे करेंगे? राइट क्लिक और यहाँ पे रीनेम बटन पे क्लिक कर देंगे, रीनेम ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे बेसिकली, या फिर आप इसे सिलेक्ट करके कीबोर्ड पे F2 button press करोगे और यहाँ पे नाम चेंज करोगे। तो ऐसा एक एक फाइल का नाम आप चेंज करते जाओगे, क्योंकि आपको power automate पता नहीं, इसीलिए तो मैं यहाँ पे power automate बता रहा हूँ आपको। तो अभी इन सभी फाइल्स का नाम एक क्लिक से यहाँ पे मैं चेंज करके दिखाने वाला हूँ दो मिनट के अंदर। करना क्या है, राइट साइड में आए, मैंने एक विंडो ओपन रखी है power automate की, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और सबसे पहला प्रोग्राम यहाँ पे दिखाई दे रहा है rename all files. By the way, ये प्रोग्राम कोडिंग से नहीं बना है, ये बस कुछ क्लिक से बनाया है। यहाँ पे कोई कोडिंग करने की ज़रूरत आपको नहीं है। बस यहाँ पे रीनेम ऑल फाइल्स पे माउस पॉइंटर लेके आ जाओ। यहाँ पे रन बटन आपको दिखाई दे रहा है, मैं आपको फोकस करके भी दिखाता हूँ। ये जो रन बटन है, यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ये प्रोग्राम प्रिपेयरिंग डाउनलोडिंग हो रहा है। लेफ्ट साइड में ज़रा ध्यान लेके आइए आपका। यहाँ पे देखिए अभी लर्न मोर है सब जगह पे, लेकिन थोड़ी देर में होने वाली ये जादू हो गई, जादू हो गई, थोड़ी देर में जादू होने वाली क्या हो गई जादू। यहाँ पे सभी जगह पे सभी फाइल्स का नाम लर्न मोर की जगह यहाँ पे कोर्स पे आ चुका है। क्या बात है, बहुत कुछ ऑटोमेशन इस ऑटोमेट सॉफ्टवेयर की मदद से कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है microsoft की तरफ से, आपको पता नहीं इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो कि भाई ये एक घंटे दो घंटे का काम एक दो मिनट में कैसे होगा, कैसे हम इस प्रोग्राम को बना पाएंगे विदाउट कोडिंग, तो चलिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। मैं सतीश कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. तो चलिए इंट्रो पार्ट में तो मैंने आपको दिखाया कि भाई किस तरह से फाइल ऑटोमेटिक रीनेम होती है। इससे रीनेम ही नहीं होता, इससे बहुत कुछ होता है। और इसके लिए मैंने एक ऑलरेडी 40 मिनट्स का वीडियो बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जो कि लर्न मोर चैनल पे अपलोड किया था। बहुत सारे लोगों ने उसे देखा है, लाइक किया है और बहुत सारे लोगों ने अपना समय बचाया। तो अब आपके समय बचाने की बारी है, वो फोर्टी मिनट्स का वीडियो बाद में देखिए, पहले ये ट्रिक मैंने कैसे की वो देख लीजिए। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, सबसे पहले आपको power automate सॉफ्टवेयर आपके विंडोज़ में स्टार्ट करना पड़ेगा। अगर विंडोज़ 11 है तो आप सर्च में जाइए, power automate टाइप कीजिए, आपको डायरेक्टली सामने मिल जाएगा। लेकिन विंडोज़ 10 है तो गूगल पे जाइए, power automate for Microsoft search कीजिए, आपके सामने एक लिंक आएगी, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक देता हूं, आपका यहाँ पे समय और बचाता हूं। उस लिंक पे क्लिक कीजिए, एक विंडो आपके सामने आएगी, उसमें power automate डाउनलोड के लिए ऑप्शन मिलेगा, वहां से डाउनलोड कीजिए, रन कीजिए, इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल के कुछ सेटअप स्टेप्स मैं आपको दिखा रहा हूँ। इंस्टॉल होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पहली बार स्क्रीन आएगी। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है इसलिए मैं दिखा रहा हूँ कि कैसी स्क्रीन आएगी। और स्क्रीन में आपको न्यू फ्लो पे क्लिक करना होगा। पहली बार जब स्क्रीन आएगी, नया फ्लो बनाना यानी नया यहाँ पे प्रोग्राम बनाना, बेसिकली एक नया ऑटोमेशन बनाना। तो यहाँ पे न्यू फ्लो पे क्लिक करते ही क्या होगा, जैसे यहाँ पे देखिए अभी मेरे स्क्रीन पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये न्यू फ्लो यहाँ पे ऊपर मिल रहा है क्योंकि मैंने ढेर सारे ऑटोमेशन पहले से बना के रखे। तो न्यू फ्लो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैं न्यू फ्लो पे क्लिक करता हूँ एक डायलॉग बॉक्स आता है। इस डायलॉग बॉक्स में वो पूछ रहा है कि आपको फ्लो का नाम क्या देना है, तो मैं यहाँ पे फ्लो का नाम देना चाहूँगा। फ्लो का नाम देता हूँ मैं रीनेम फाइल्स, और यहाँ पे न्यू लिख देता हूँ आगे, क्योंकि रीनेम फाइल्स नाम का एक ऑलरेडी प्रोग्राम है, रीनेम ऑल फाइल्स वगैरह समथिंग। तो रीनेम फाइल्स न्यू करके यहाँ पे मैंने दे दिया। ओके, रीनेम फाइल्स न्यू करके यहाँ पे देने के बाद आपको क्रिएट पे क्लिक करना होगा। ये फ्लो क्रिएट होगा, एक नया विंडो आपके सामने ओपन होगा फ्लो का। यहाँ पे इसे भी हम मैक्सिमाइज कर देते हैं। इस तरह की एक विंडो आपके सामने आ रही है और इसमें लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो ढेर सारे आपको क्या मिल रहे हैं, यहाँ पे एक्शंस मिल रहे हैं। इन एक्शंस की मदद से बहुत सारे ऑटोमेशन होते हैं, राइट। तो इसलिए मैंने बोला ना 40 मिनट का वीडियो मैंने बनाया, वो देख लेना इस वीडियो के बाद अगर आप इंटरेस्टेड हो ऐसी कुछ चीज़ें सीखने के लिए, ऑटोमेट करने के लिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फिलहाल हमें एक फोल्डर में से फाइल का नाम चेंज करना है, सभी के सभी फाइल का। तो यहाँ पे वो फोल्डर ओपन कर देता हूँ मैं, ये रहा फोल्डर हमारा, राइट। इस फोल्डर में देखिए ये डेस्कटॉप पे फोल्डर पड़ा है मेरा, फोल्डर का लोकेशन देख लीजिए क्या है, C drive, desktop, work files, PDF files, right. इसमें फोल्डर पड़ा है, इसमें कोर्स पे की जगह मुझे अभी लर्न मोर करना है इसका नाम, राइट। सभी फाइल्स का, कितनी भी फाइल्स हो सकती है, तो एक एक फाइल्स मैं सिलेक्ट नहीं करूंगा। सबसे पहले जिस लोकेशन पे मेरी फाइल पड़ी है वो मुझे ऐड करना पड़ेगा, इसलिए मैं इसमें से एक एक्शन सेलेक्ट करूंगा। कौन सी एक्शन सेलेक्ट करूंगा, सबसे पहले मैं फोल्डर एक्शन सेलेक्ट करूंगा। ये देखिए फोल्डर दिखाई दे रहा है, तो फोल्डर को एक्सपांड करूंगा। यहाँ पे फोल्डर के आगे क्लिक करूंगा, ये एक्सपांड हो जाएगा और गेट फाइल्स इन फोल्डर ये वाला ऑप्शन लूंगा मैं। गेट फाइल्स इन फोल्डर ये ऑप्शन इसलिए मैं ले रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर की जो फाइल्स है फोल्डर की वो हमें लेनी है रीनेम करने के लिए, उसके ऊपर काम करना है। तो मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूंगा। यहाँ पे एक तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए या फिर इसके ऊपर आप सिंपली डबल क्लिक कीजिए। डबल क्लिक करते ही ये विंडो आपके सामने आ रहा है, इस विंडो पे फोकस कीजिए। इसमें वो पूछ रहा है कि कौन सा फोल्डर, लोकेशन पहले ले लो, तो आप यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक करो। ये देखिए सिलेक्ट फोल्डर, आप वो फोल्डर दे दो। मेरे पास फोल्डर पड़ा है डेस्कटॉप पे, मैंने आपको पहले दिखा डेस्कटॉप में वर्क फाइल्स में पीडीएफ फाइल्स नाम का ये फोल्डर है, तो मैंने उसे लोकेट कर लिया यानी सिलेक्ट कर लिया, राइट। अब यहाँ पे ये पहला काम हो गया। बाद में यहाँ पे वो बोल रहा है कि इसके अंदर सब फोल्डर है क्या, उसे भी लेना है, उसके अंदर सब फोल्डर में भी फाइल्स पड़ी है आपको और उसका भी नाम चेंज करना है, तो इसे आप ऑन कर सकते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं कि आपके पास पीडीएफ फाइल्स नाम का एक ही फोल्डर हो, उसके अंदर और फोल्डर हो सकते हैं, तो आप उस टाइम पे इसे ऑन कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मुझे ज़रूरी नहीं क्योंकि एक ही फोल्डर पड़ा है और उसमें ढेर सारी फाइल है। और यहाँ पे ऑटोमेटिकली एस्ट्रिक आ रहा है यानी ऑल फाइल्स, एस्ट्रिक आ रहा है यानी ऑल फाइल्स। हाँ, यहाँ पे स्पेसिफिक फाइल ही आपको बदलनी, सपोज एक्सेल की फाइल का ही नाम चेंज करना है तो यहाँ पे डॉट एक्सएल एस एक्स आप लिख सकते हैं, एक्सटेंशन लिख सकते हैं। यहाँ पे dot X L S X, X L S X. P D F की बदलनी तो डॉट पी डी एफ, अभी पी डी एफ की ही है, वहाँ पे मल्टीपल फाइल्स नहीं है अलग अलग एक्सटेंशन की, इसलिए मैं इसे एस्ट्रिक ही रहने देता हूँ। और यहाँ पे कुछ नहीं करना है बाकी, यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक कर देना है, राइट। फाइनली ये पहला वाला जो स्टेप्स है आपको फोल्डर में से फाइल लेने का स्टेप्स है। जब आप इसे सेव करोगे तो यहाँ पे एक बार नोटिस करो, डबल क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे एक नाम आ रहा है, वेरिएबल प्रोड्यूस, ऑटोमेटिकली एक वेरिएबल उसको असाइन कर रहा है, वो उसका नाम है फाइल्स। यहाँ पे इसका नाम भी हम बदल सकते हैं, लेकिन अभी फिलहाल ज़रूरी नहीं, फाइल्स ही है, हम फाइल्स को ही एक्सेस कर रहे हैं। तो ये वेरिएबल है फाइल्स, पहला वाला स्टेप्स में वेरिएबल आ चुका है फाइल्स। अब एक और स्टेप्स मुझे ऐड करनी है, उसमें है रीनेम फाइल्स, सभी फाइल्स रीनेम करना है। तो आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे फाइल वाले टैब में, ये देखिए फाइल वाले टैब में हम जाएंगे और इसे एक्सपांड करके यहाँ पे नीचे रीनेम फाइल्स करके एक आपको एक्शन मिलेगा, राइट। इस एक्शन को हम लेंगे, इस एक्शन के ऊपर डबल क्लिक करो या क्लिक एंड ड्रैग करो, जो मर्जी आपकी। फिलहाल मैंने डबल क्लिक किया, यहाँ पे देखिए फाइल टू रीनेम, कौन सी फाइल रीनेम करनी है आपको उसे बताना पड़ेगा ना कि भाई फाइल्स कहाँ पे पड़ी है आपकी। तो आप फाइल्स जो पड़ी है ना उसका फोल्डर नहीं सिलेक्ट करोगे, बेसिकली फोल्डर ऑलरेडी ऊपर सिलेक्ट किया है। अब बस आप यहाँ पे क्या करोगे, उसका वेरिएबल सिलेक्ट करोगे। ये देखिए लास्ट ऑप्शन जो दिख रहा है ना एक्स वाला, ये है वेरिएबल सिलेक्ट। क्यों वेरिएबल सिलेक्ट करना है, हम फाइल्स को क्यों नहीं सिलेक्ट कर सकते? हमें एक फाइल को नहीं बदलना है, हमें सारी फाइल्स को बदलना है और वो सारी फाइल्स हमने ऊपर ऑलरेडी असाइन की है एक फोल्डर के अंदर। तो उस फोल्डर के लिए जो वेरिएबल असाइन हो चुका है वो है फाइल्स, मैंने पहले ही बताया आपको। तो यहाँ पे क्लिक करो और ये देखिए आपको दिखाएगा कि आपने ऑलरेडी ऊपर एक वेरिएबल असाइन किया है लिस्ट ऑफ फाइल्स के लिए, वो है फाइल्स नाम का। देखिए लिस्ट ऑफ फाइल्स इसके अंदर है, तो आप इसे डबल क्लिक कर लो या सिलेक्ट करो क्लिक करके। ये देखिए वेरिएबल इस तरह से असाइन हो गया, राइट। एकदम सिंपल स्टेप्स है, बिल्कुल डिफिकल्ट है नहीं कुछ इसमें, आपको बस स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है and you will get your result. उसके बाद रीनेम स्कीम, रीनेम स्कीम में आपको क्या चाहिए, सेट न्यू नेम, नया नाम सेट करना है, नहीं मुझे क्या करना है, रिप्लेस करना है, क्योंकि पूरा का पूरा फाइल का नाम नहीं बदलना है, मुझे रिप्लेस करना है एग्जिस्टिंग टेक्स्ट को। तो मैं यहाँ पे रिप्लेस लूँगा, ऐड करना है, रिमूव करना है, चेंज एक्सटेंशन करना है, ढेर सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो रिप्लेस टेक्स्ट करता हूँ मैं। फिलहाल मेरे पास पहला क्या है नाम फाइल का, तो वो मैं लिखूंगा एग्जैक्टली वो फाइल का नाम है जो भी चेंज करना चाहता हूँ। वहाँ पे बहुत सारी जगह पे मुझे पता है कि कोर्स पे है और पी कैपिटल होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे कोर्स पे में पी कैपिटल है। यहाँ पे आके ज़रा नोटिस कीजिए फाइल का नाम, राइट। फाइल का नाम एज इट इज़ दीजिए, क्योंकि ये इफ है और ये इफ कंडीशन केस सेंसिटिव होती है, कंडीशन लग रही है ना, ओके। उसके बाद उसकी जगह क्या चाहिए, रिप्लेस विथ, रिप्लेस विथ में हम लेंगे लर्न मोर, राइट। आप यहाँ पे जो चाहिए वो दे सकते हैं। ऊपर देखिए, ऊपर का नाम जो है वो फाइल का नाम एग्जैक्ट मैच होना चाहिए जो आपके पास एग्जिस्टिंग फाइल में पड़ा है। उसके बाद नीचे का नाम आपको जो चाहिए वो, और एक फाइल एग्जिस्ट तो फाइल एग्जिस्ट ऑलरेडी नेम रहेगा, अगर लर्न मोर पहले से तो डू नथिंग, लर्न मोर पहले से नाम है उसमें तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं, डू नथिंग। एंड यहाँ पे हम सेव कर देंगे, इसे भी क्या कर देंगे, सेव। ये देखिए अगर हाँ इसमें कोई एरर आता है तो ऑन एरर में जाकर आप यहाँ पे क्या करोगे, continue flow run, continue flow run. अगर कोई एरर आता है कहीं पे फाइल का नाम, सपोज एक फाइल में उसको नाम ही नहीं मिलता है, एरर आता है प्रोग्राम में, तो ये वाला एक्शन आपको सिलेक्ट करना है कि भाई आगे वाले फाइल का नाम जाके चेंज करो, कंटिन्यू फ्लो रन, ओके।
एंड uh, इसे ओके कर दो। That's it error हमने दिया, सब कुछ किया, एरर सेट किया, सेव कर देना इसे। ये देखो हमारे दो एक्शन यहाँ पे सेव है, get files in folder, rename files, बस काम खत्म। इस तरह के आप ढेर सारे ऑटोमेशंस इसमें से बना सकते हैं दोस्तों। ये मैंने बना दिया ऑटोमेशन, ये काम करता है कि नहीं करता है हमें देखना पड़ेगा। तो मैं इसे राइट साइड में लेता हूँ इस ऑटोमेशन को, और हमारी फाइल्स को लेफ्ट साइड में मैं यहाँ पे लेता हूँ। ओके, लेफ्ट राइट, और इस ऑटोमेशन को यहाँ पे रन कर देता हूँ। यहाँ पे ऊपर देखिए रन ऑप्शन दिया है। अच्छा एक और बात बताता हूँ मैं, इसे मैक्सिमाइज करता हूँ। आप इसे यहाँ से सेव कर देंगे, ये देखिए सेव अगर कर देते हैं आप इसे, सेव करने के बाद आप इसे क्लोज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से क्लोज करते हैं तो ये ऑटोमेशन आपके ये वाले विंडो में आ जाता है। ये देखिए यहाँ पे ऊपर ही दिख रहा है रीनेम ऑल फाइल्स है हमारा, और ये नीचे दिख रहा है हमारा सेकंड वाला रीनेम फाइल्स न्यू, ये वाला हमारा ऑटोमेशन है। इसे हम यहाँ से रन करेंगे तो ये रन हो जाएगा डायरेक्टली। यहाँ से भी रन करेंगे या फिर डबल क्लिक करके इसके अंदर जब आप एडिट कर रहे हो वहाँ से रन करेंगे तो भी चलेगा। तो मैं आपको ये दोनों ऑप्शन दिखाना चाहता हूँ क्योंकि ये विंडो अलग है और फ्लो वाला विंडो अलग है। फ्लो में सारे प्रोग्राम एक साथ दिखाई देते हैं और जब आप डबल क्लिक करके आते हो तो उस एक पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर आप काम कर रहे हो। और इसके लिए मैं इस विंडो को यहाँ पे साइड में रख देता हूँ और हमारा ये फोल्डर यहाँ पे साइड में रखता हूँ और ज़रा रन करके देख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं दोनों साइड बाय साइड। और यहाँ पे देखिए रन का बटन है, रन बटन पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ काम शुरू हो गया है, काम शुरू हो गया और काम हो गया है। बस दो मिनट भी नहीं लगता, दो तीन सेकेंड्स लग रहे हैं। दो मिनट तो बहुत ज़्यादा हो गए, लेकिन इस प्रोग्राम बनाने के लिए दो तीन मिनट आपको लगने वाले हैं। इसे अच्छे से सीख लो, प्रैक्टिस कर लो, प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी दोस्तों। तो एक इंटरेस्टिंग टॉपिक मुझे लगा मैंने आपके साथ शेयर किया, आप दूसरों के साथ शेयर करो। और साथ ही में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है, एक मिनट रुको, वीडियो खत्म हो गया है, आप छोड़ के जाना चाहते तो जा सकते हैं, बट एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए देता हूँ। अगर आप को लगता है कि यार सतीश सर अच्छा पढ़ा रहे, मेरा टीचिंग स्टाइल आपको अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरी वेबसाइट है, ढेर सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे सीखने मिलेंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे देख सकते हैं ढेर सारे कोर्सेज इस वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है। कंप्यूटर मास्टरी बनने के लिए कोर्सेज अवेलेबल है, basic to advance course available है हर एक चीज़ का यहाँ पे आप देखोगे तो। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो कम फीस में बहुत सारे कोर्सेज आपको सीखने मिलने वाले हैं, डेफिनेटली वहाँ पे फ़ायदा होने वाला है आपका। और साथ ही में मेरा लर्न मोर, इसके अलावा एक चैनल है, उसके अलावा रियल tutorial चैनल है, कंप्लीट टेक्नोलॉजी पे तो आप वीडियो देख ही रहे हो, रियल tutorial, टैली tutorial, इन सभी चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। लर्न मोर शॉर्ट्स भी है, डिस्क्रिप्शन में सबकी लिंक है, आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, चेकआउट करो। अगर आप इंटरेस्टेड हो कंप्यूटर में मास्टर बनने के लिए तो जाओ चेकआउट करो अभी के अभी, मैंने ढेर सारे वीडियोस उन प्लेटफॉर्म पे भी डाल के रखे हैं। आईएसओ Certificate के साथ कोर्स करने के लिए वेबसाइट विजिट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। इतना ही कहूँगा एंड में, सीखते रहो और सिखाते रहो। Bye bye.